जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RS news के एक और नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आखिरकार Southampton में आज वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल मुकाबले के दूसरे दिन भी शुरू हुई बारिश, मौसम का ऐसा रहेगा मिजाज, इतने बजे से शुरू होगा आज लाइव मैच। तो ऐसे में दोस्तों जानेंगे कि आखिरकार आज पूरे दिन Southampton में क्या पूरा मौसम रहेगा और कब कब बारिश होगी, कब कब मौसम साफ रहेगा, पूरी डिटेल जानकारी आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। तो आप सभी बिल्कुल बने रहिएगा अंत तक इस वीडियो में। और वहीं दोस्तों यहाँ पर हम आपको cricket जगत से जुड़ी जो काफी कुछ बड़ी बड़ी खबरें निकल कर आ रही है उनके बारे में बताएंगे। जैसे कि जो दूसरी बड़ी खबर के बारे में हम बात करेंगे वो ये होगी कि टॉस ना होने के कारण भारत ने बदली अपनी प्लेइंग 11 टीम, अब इन खिलाड़ियों को दिया मौका और नामी ऑलराउंडर खिलाड़ी को भारतीय टीम में से किया गया बाहर। और वहीं जो तीसरी बड़ी खबर के बारे में हम बात करेंगे वो ये होगी शेफाली वर्मा ने ठोका एक और अर्धशतक, लेकिन बारिश में धुला तीसरे सत्र का खेल, लेकिन शेफाली ने रच दिया काउंटी cricket ग्राउंड पर इतिहास। तो आप सभी इन तीनों ही खबरों को जानने के लिए बिल्कुल बने रहिएगा अंत तक इस वीडियो में। और वहीं दोस्तों अगर आप भी चाहते हो कि भारतीय टीम वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप का फाइनल मुकाबला जीते तो आप अभी इस वीडियो को जरूर लाइक करना। और दोस्तों आज के इस वीडियो का लाइक टारगेट हमने रखा है बस मात्र 500 लाइक्स का, तो आप अभी इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। और अगर आप भी हमारे चैनल RS news पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल की घंटी को भी जरूर दबाइएगा, जिससे कि आपको cricket से जुड़ी तमाम जानकारियां और अपडेट सबसे पहले देखने के लिए मिलती रहे। तो चलिए अब आपका ज्यादा समय ना लेते हुए बात करते हैं इस पूरी खबर के बारे में। दोस्तों जैसे कि आप सभी को पता है कि भारत और न्यूजीलैंड के बीच में Southampton के दी रोज बाउल स्टेडियम में होने वाले विश्व टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल मुकाबले के पहले दिन का खेल बारिश की भेंट चढ़ गया और टॉस हुए बिना ही स्टंप्स की घोषणा कर दी गई। और ऐसे में दोस्तों भारतीय cricket दर्शक और न्यूजीलैंड टीम के दर्शकों को काफी तगड़ा झटका लगा, क्योंकि वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल मुकाबले का इंतजार बेसब्री से करोड़ों की संख्या में लोग कर रहे थे और अचानक से ही बारिश का आ जाना शायद ये फैंस को पसंद नहीं आएगा। और वहीं दोस्तों हम आपको बताएं कि अगर 18 जून को सब कुछ सही रहता तो Southampton में वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल मुकाबले का पहला दिन खेला गया होता और 3:30 बजे मुकाबला शुरू हो जाता, लेकिन दोस्तों बारिश के चलते ऐसा कुछ भी नहीं हो सका। जिसके बाद BCCI ने भी अनाउंसमेंट कर दी थी कि पहला सत्र बारिश की भेंट चढ़ गया है और वो आज नहीं खेला जाएगा। हालांकि दोस्तों फिर बीच में अटकलें तो बनी कि बारिश रुक गई है और मैच फिर से चालू होने वाला है, लेकिन उन अटकलों पर भी पानी फिर गया और पहले दिन का मैच बिल्कुल भी नहीं हो पाया। और ऐसा ही दोस्तों आज दूसरे दिन भी आप सभी को देखने के लिए मिलने वाला है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर थोड़ी सी राहत की खबर तो निकल कर आई है, लेकिन इसी राहत की खबर के बीच में आइए हम आपको बताते हैं कि आज क्या वेदर रिपोर्ट पूरी होने वाली है Southampton के cricket ग्राउंड की। तो दोस्तों जैसे कि आप सभी यहाँ पर ये रिपोर्ट देख सकते हो, अगर हम इस रिपोर्ट के अनुसार चलें तो आज Southampton में 19 जून के दिन 7 बजे के लगभग ज्यादातर बादल रहने की संभावना है और वहीं आप जैसे कि देख पा रहे होगे कि 8 बजे काफी घने बादल रहेंगे, लेकिन यहाँ पर बारिश होने की संभावना काफी ज्यादा कम है। तो वहीं 9 बजे Southampton में आज बादल रहेंगे और बारिश यहाँ पर भी नहीं होगी और वहीं 10 बजे भी बादल रहेंगे और 11 बजे भी बादल रहने की संभावना है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर 8 बजे से 11 बजे तक के बीच में कोई भी बारिश होने के आसार नजर नहीं आ रहे हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप नीचे नजर डालोगे तो यहाँ पर 12 बजे आप सभी को थोड़ी सी बारिश होती हुई दिखाई देगी, जहां पर बादल के नीचे रेन ड्रॉप्स बनी हुई आ रही है। तो वहीं 1 बजे के लगभग भी बारिश होगी, लेकिन ये थोड़ी हल्की बारिशें होंगी। तो वहीं 2 बजे के लगभग बारिश फिर से आएगी और यहाँ पर ये झमाझम बारिश होने वाली है। तो वहीं 3 बजे हल्की बारिश होगी, तो वहीं 4 बजे के लगभग भी बारिश के आसार हैं और 5 बजे के लगभग हल्की झमाझम बारिश, 6 बजे भी हल्की हल्की बारिश होगी और वहीं रात के समय यहाँ पर बारिश होने के आसार हैं। तो ऐसे में दोस्तों आज मात्र अगर आपको वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल मुकाबले का दूसरा दिन खेलते हुए टीमें दिखाई देंगी तो उसके अकॉर्डिंग बस 8 बजे से 11 बजे तक का ही मौसम एकदम साफ नजर आ रहा है। बाकी अब देखना ये होगा कि बारिश इसमें खलल डालती है या फिर नहीं। बाकी आपकी क्या राय है इसके बारे में, आप अपनी कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो वहीं चलिए अब आगे बढ़ते हम बात करते हैं अगली खबर के बारे में। जो अगली बड़ी खबर निकल कर आ रही है वो ये है, शेफाली वर्मा ने ठोका एक और अर्धशतक, लेकिन बारिश में धुला तीसरा सत्र। जी हां दोस्तों, फॉलो ऑन खेल रही भारतीय महिला टीम ने यहां काउंटी cricket ग्राउंड पर इंग्लैंड के खिलाफ खेले जा रहे एकमात्र टेस्ट मुकाबले के तीसरे दिन शुक्रवार को बारिश से बाधित दिन का खेल खत्म होने तक दूसरी पारी में एक विकेट के नुकसान पर 83 रन बना लिया और वह अभी भी 82 रन से पीछे चल रही है। तो वहीं इंग्लैंड ने दूसरे दिन 9 विकेट पर 396 रन बनाकर अपनी पहली पारी को घोषित किया था, जबकि भारतीय cricket टीम ने 231 रन पर ही सिमट गई और इससे इंग्लैंड को 165 रनों की बढ़त हासिल हुई और जिसके बाद भारत को फॉलो ऑन करने के लिए मजबूर कर दिया गया। और पहले सत्र में बारिश के कारण मुकाबले को कुछ देर के लिए रोकना पड़ा। हालांकि मैच दोबारा शुरू हुआ, लेकिन चायकाल के बाद मैच में फिर से बारिश का कारण बना और तीसरे दिन का खेल यहीं पर ही समाप्त हो गया। हालांकि दोस्तों इस दौरान स्टंप्स के वक्त शेफाली वर्मा ने 68 गेंदों पर 11 चौकों की मदद से 55 रनों की पारी खेली और दीप्ति शर्मा 66 गेंदों में 2 चौकों की मदद से 18 रन बनाकर अभी क्रीज पर मौजूद है। बाकी आपकी क्या राय है शेफाली वर्मा के बारे में, आप अपनी कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा।
तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम बात करते हैं अगली खबर के बारे में। जो अगली बड़ी खबर निकल कर आ रही है वो ये है।
तो जैसे कि आप सभी को पता है कि भारत और न्यूजीलैंड के बीच यहां दी रोज बाउल स्टेडियम में होने वाले विश्व टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल मुकाबले के पहले दिन का खेल बारिश की भेंट चढ़ गया और टॉस हुए बिना ही स्टंप्स की घोषणा कर दी गई। तो वहीं भारत और न्यूजीलैंड के बीच WTC के पहले संस्करण का फाइनल मुकाबला आज से होना था, जहां पर लेकिन इस खिताबी मुकाबले के पहले ही दिन बारिश ने खलल डाला और जिस कारण मुकाबले में टॉस भी नहीं हो सका और जिसके चलते स्टंप्स की अनाउंसमेंट अंपायरों ने करी। तो वहीं दोस्तों हम आपको बताएं कि टॉस होने से पहले ही बारिश शुरू हो गई थी, जिसके कारण टॉस में विलंब हुआ था। लेकिन लगातार बारिश होने और मैदान गीला होने के कारण पहला सत्र पूरी तरीके से धुल गया और इसके बाद कुछ देर के लिए बारिश बंद हुई और लगा कि मैच होने की अब संभावना है, लेकिन फिर से बारिश आने के कारण यह उम्मीद भी धूमिल हो गई। ऐसे में अब आप सभी को जो भारत और न्यूजीलैंड के बीच में मैच होने वाला है उसके लिए एक अलग प्लेइंग 11 टीम दिखाई देगी। हालांकि दोस्तों हम आपको पहले बता दें कि आज जब दूसरे दिन का खेल खेला जाएगा तो ये अपने निर्धारित समय भारतीय समय अनुसार शुरू होगा और आज टॉस करवाया जाएगा। तो वहीं दोस्तों अगर हम बात करें अब भारत की प्लेइंग 11 टीम में क्या बड़े बड़े बदलाव होने संभव है, इसको देखकर कोई हैरानी नहीं होगी। अगर ऐसा होता है तो रविचंद्रन अश्विन या रविंद्र jadeja में से किसी एक को बाहर बैठना पड़ सकता है। तो ऐसे में दोस्तों अब देखना होगा कि कप्तान विराट कोहली किस खिलाड़ी को बाहर करते हैं और किस खिलाड़ी को इनकी जगह पर शामिल करते हैं। हालांकि भारतीय प्लेइंग 11 टीम जरूर अब बदली हुई आपको नजर आने वाली है। बाकी आपकी क्या राय है इसके बारे में आप अपनी कीमती राय और विचार हमें नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो वही चलिए अब आगे बढ़ते हैं, हम बात करते हैं अगली खबर के बारे में। जो दोस्तों अगली बड़ी खबर निकल कर आ रही है वो ये, आयरलैंड के स्टार बल्लेबाज ने लिया संन्यास, विश्व कप में इंग्लैंड के खिलाफ खेली थी चमत्कार पारी। जी हाँ दोस्तों, आयरलैंड के अनुभवी बल्लेबाज केविन ओब्राइन ने वनडे cricket से संन्यास की घोषणा कर दी है, जहां पर टीम के लिए 15 साल से ज्यादा तक cricket खेलने के बाद अब उन्होंने इस फॉर्मेट को अलविदा कहने का फैसला लिया है। तो कर रहे हैं और इसी वजह से यह सही वक्त है जब उन्हें वनडे को छोड़ देना चाहिए। तो वहीं केविन ने आधिकारिक बयान में कहा, आयरलैंड के लिए 15 साल तक खेलने के बाद अब मुझे लगता है कि यह सही समय है जब मुझे आगे बढ़ना चाहिए और वनडे cricket से संन्यास की घोषणा करनी चाहिए। यह मेरे लिए बहुत ही सम्मान और गर्व की बात रही कि मैंने 153 मुकाबलों में अपने देश की तरफ से खेलने उतरा। इससे जो भी यादें मैं आपके साथ लेकर जाऊंगा वो मेरे लिए पूरी उम्र भर रहने वाली है। तो दोस्तों यहाँ पर उन्होंने काफी शानदार बयान दिया।
हमें उम्मीद है कि आपको दिखाई गई जानकारी पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना, जिससे कि जो आगे की अपडेट होंगी वो आप सभी को सबसे पहले चैनल पर देखने के लिए मिलती रहे। तो मिलेंगे अगली एक और ऐसी जानकारी में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।